नमस्कार साथियों, मैं अमित तिवारी सक्सेस पॉइंट के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का दिन काफी अहम और काफी बड़ा दिन है प्रत्येक विद्यार्थी के लिए भी। आज महाशिवरात्रि है, तो सबसे पहले मैं आप सभी को महाशिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। और इस दिन से भी बहुत बड़ा दिन REET के अभ्यर्थियों के लिए आने वाला है 25 अप्रैल के दिन। तो उस 25 अप्रैल के सबसे बड़े पर्व को अच्छे से मनाने के लिए मैंने आप लोगों से एक प्रोमिस किया था कि कुछ ही दिनों में एक बहुत बड़ी खुशखबरी आप दोनों को, आप सभी को देने वाला हूं, जो कि REET से संबंधित होगी। क्योंकि मेरा सब्जेक्ट मैथमेटिक्स यानी कि गणित है, तो उम्मीद करता हूं आप सभी की तैयारी पूरे जोरों शोरों से चल रही होगी। तो आपकी इसी प्रिपरेशन को और मजबूत करने के लिए कुछ बहुत अच्छी खुशखबरी आपके लिए लेके आया हूं कि एक टारगेट लिया था हमने, आपने, मैंने, हम सभी ने मिलके कि जो हमारा सब्जेक्ट है गणित, जो हमारा सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, हमारा पहला टारगेट था कि हम 20 से अच्छे नंबर स्कोर करें। फिर हमारे टारगेट में बढ़ोतरी हुई, हम 25 तक पहुंचे। अब हमारा एक नया टारगेट है कि इस बार मैक्सिमम अभ्यर्थियों का स्कोर गणित में 30 में से 30 रहे। तो उसी कड़ी को और मजबूत करने के लिए मैं आप लोगों के सामने कुछ बेहतरीन खुशखबरियां लेके आया हूं। देखिए, सबसे पहली खुशखबरी आप लोगों के लिए, सभी के लिए जो है उसकी ओर ध्यान देते हैं थोड़ा सा। देखिए, सबसे पहली खुशखबरी तो है कि REET L1 और REET L2, REET L1 और L2 के जितने भी अभ्यर्थी हैं अच्छे से जो तैयारी कर रहे हैं, हम एक कॉम्बो कोर्स मैथमेटिक्स का लॉन्च करने जा रहे हैं, जो कि अपने आप में इस प्रकार का पहला कोर्स होगा REET से संबंधित, जिसमें L1 और L2 का कोर्स एक साथ प्रोवाइड करवाया जा रहा है। और उससे भी बड़ी घोषणा क्या है कि जो हमारा कोर्स था इट्स अराउंड 3000, यानी कि लगभग लगभग जो 3000 रुपए के लगभग का कोर्स था स्टार्टिंग के अंदर, जो ऑफलाइन बैचेज में लिया जाता था, उस कोर्स को बिल्कुल ही सस्ते में आप लोगों को उपलब्ध कराया जा रहा है। क्योंकि अब मेन टारगेट अर्निंग नहीं है स्टूडेंट, अब हमारा मेन टारगेट अर्निंग ना होकर लर्निंग का है। यानी मेन लक्ष्य जो हमारा सभी का है, जो अलग से मैंने मेंशन किया है, जो मेन टारगेट है हमारा इस बार मैथ में 30 में से 30 का। इसके लिए उम्मीद करता हूं कि आप लोग भी अच्छे से प्रयास करेंगे। मैंने मेरी तरफ से काफी अच्छी कोशिश की है। देखिए, जो कोर्स है आप लोगों का, जिसमें L1 और L2 का संपूर्ण कोर्स आपको मिलेगा। सबसे बड़ी बात, कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये कोर्स आपका शिक्षण विधियों के सहित होगा, यानी शिक्षण विधियां भी इसमें आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी। और बिल्कुल जीरो लेवल से जो अभ्यर्थी, जो आपके स्टूडेंट हैं, मेल फीमेल जो भी हैं, कोचिंग नहीं आ सकते इस समय, घर पे सेल्फ स्टडी कर रहे हैं और जिन्हें गणित मुश्किल लगती है, उनके लिए बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट किया गया कोर्स है, बिल्कुल फ्रेश कोर्स है, बिल्कुल न्यू वीडियोज हैं सभी।
और सभी के अंदर क्वेश्चन के लिए जो एक्सरसाइज है वो काफी उपलब्ध कराई गई है। और इसके अंदर एक बहुत अच्छी न्यूज भी है टेस्ट सीरीज सहित। ये क्या है ये थोड़ी देर बाद बताऊंगा आप लोगों को। तो सबसे पहली आपके लिए खुशखबरी जो देने जा रहा हूं, जो मैंने प्रोमिस किया था कि बहुत ही कम रेट में जो लगभग लगभग जीरो के करीब आपके लिए कॉस्टिंग पड़ेगी, उस कॉस्ट में आप लोगों को मैं पूरे के पूरे REET L1 और L2 का कोर्स प्रोवाइड करवा रहा हूं। अब इस कोर्स के अंदर क्या-क्या होगा देखिए, हमने क्या-क्या प्रयास किया है। हमने सबसे पहले तो जो REET का पाठ्यक्रम है, जो हमारे REET का सिलेबस है पूरा का पूरा, उसको भी इसके अंदर एडजस्ट किया है। क्या-क्या है उसमें देखिए, सबसे पहले तो जो REET L1 की बात है वो करूंगा। संख्या पद्धति सबसे पहले यूनिट, तो जो REET L1 के स्टूडेंट है उनके लिए देखिएगा, संख्या पद्धति से लगभग लगभग पांच से लेकर छह परसेंट आप लोगों के हर बार पूछे जाते हैं, इस बार भी पूछे जाएंगे। इस बार के लिए थोड़े से जो इंपॉर्टेंट मुझे लगे वो क्या है, सबसे पहले तो देखिए आपके जो संख्याएं हैं उनके अंदर आपसे सबसे पहला क्वेश्चन डैम श्योर बनेगा, वो बनेगा स्थानीय मान का और जातीय मान का। यानी पहला क्वेश्चन आपके स्थानीय मान और जातीय मान का बन सकता है। फिर उसके बाद मैं थोड़ा सा जैसे ही आगे चलूंगा, अगला क्वेश्चन आपसे भिन्न से रिलेटेड पूछा जा सकता है। भिन्नों का सार्थक क्रम पूछ सकता है, आरोही या अवरोही क्रम पूछ सकता है, यानी फ्रैक्शन से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। फिर मैं थोड़ा सा और आगे अगर चलता हूं तो आपसे एक क्वेश्चन भाजकता या मैं बोलूं विभाजकता, उसका पूछा जा सकता है। पिछले जो आरटेट और REET के चारों एग्जाम हुए हैं उनमें भी पूछा गया है, तो इस बार मुझे ऐसा लग रहा है एक अच्छा क्वेश्चन बनेगा विभाजकता से रिलेटेड। वो उत्तरोत्तर विभाजकता का पूछा जा सकता है, यानी लगातार विभाजन करने का, या नॉर्मली क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फिर मैं चलूं आप लोगों के सामने चौथा क्वेश्चन लेके, तो वो आप लोगों से इकाई अंक से रिलेटेड पूछा जा सकता है कि इसका इकाई अंक क्या है, किस प्रकार इसे सोल्व करेंगे। फिर पांचवां क्वेश्चन जो आपके फिफ्थ नंबर पे पूछा जा सकता है सभी से, वो मैंने बता दिया था पहले, संख्याओं से रिलेटेड एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है जो कि आपके इकाई, दहाई या इनके अंक से रिलेटेड हो सकता है। वो कॉइन से रिलेटेड पूछा जा सकता है आपसे, या उनसे रिलेटेड जो धारिता है, कैपेसिटी है, उनसे रिलेटेड पूछ सकते हैं। और एक क्वेश्चन आप लोगों से एलसीएम एंड एचसीएफ, यानी कि लेसेप है और मैसेप से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा ही जाना है। इस प्रकार लगभग लगभग जो वेटेज है पांच से छह क्वेश्चंस का वो पहली यूनिट से रहने वाला है। अब इसके बाद देखते हैं जो हमारी सेकंड यूनिट है, जो कि अंक गणित की है, लगभग लगभग साथियों पाँच क्वेश्चन यानी कि पाँच परसेंट इस यूनिट से पूछे जाएँगे, जो कि किस प्रकार डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। आपसे एक क्वेश्चन औसत का पूछ सकते हैं वो इस बार भी, और एक या दो क्वेश्चन मैं बोलूँगा लाभ और हानि से रिलेटेड पूछा जा सकता है। इस बार मुझे लग रहा है कि एक अच्छा क्वेश्चन आपका प्रॉफिट एंड लॉस से रिलेटेड पूछा जा सकता है। क्यों? आप अगर देखोगे पिछले सालों में आए हुए क्वेश्चंस को, हर बार एक टॉपिक से अच्छा क्वेश्चन पूछा जा रहा है। पिछली बार ब्याज से रिलेटेड क्वेश्चन हम ये नहीं बोल सकते जीरो लेवल का था, अच्छा क्वेश्चन था पिछली बार। हम जैसे ही लाभ हानि के बाद थोड़ा सा फिर आगे बढ़ेंगे, हमसे अच्छा क्वेश्चन इस बार फिर से एक या दो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं प्रतिशत के। फिर उसके बाद अगर मैं थोड़ा सा और आगे चलूं तो ब्याज यानी कि जो सिंपल इंटरेस्ट है आपका, उससे रिलेटेड भी आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। तो लगभग लगभग आपके चार नंबर का पोर्शन यहां से पूछते हैं, और उसके बाद जो यूनिटरी मेथड है यानी कि एक एक नियम है, जिसे हम सामान्यतः मिश्र समानुपात के जो कंसेप्ट है एमडीएच वाला उससे भी करते हैं, वहां से भी रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो मिनिमम पांच या छह क्वेश्चंस का जो वेटेज रहने वाला है वो इस बार भी रहने वाला है हमारी अंकगणित से संबंधित साथियों। फिर अगर मैं थोड़ा सा आगे चलूं तो अगला होगा क्षेत्रमिति और ज्यामिति। मुझे पूरी उम्मीद है आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी इस चीज से रिलेटेड भी। क्षेत्रमिति और ज्यामिति यानी कि मैं बोलूं मेंसुरेशन एंड ज्योमेट्री, आपके सिलेबस में मेंशन किया गया है जो क्वाड्रिलेटरल चतुर्भुज है उसमें ओनली वर्ग को और आयत को। फिर भी मैं मेरी तरफ से आपको बोलता हूं, आप बेसिक आप बेसिक त्रिभुज से रिलेटेड कंसेप्ट भी थोड़े बहुत देख लीजिएगा, और उसके अलावा जो सर्कल है यानी कि आप लोगों का जो वृत्त है उससे रिलेटेड भी आप बेसिक जो चीजें हैं यानी कि पहिए से रिलेटेड क्वेश्चन, तीन वृत्तों को मिला दिया जाए, चार को मिला दिया जाए, उससे रिलेटेड भी बेसिक क्वेश्चन एक बार देख लीजिएगा। क्योंकि हर बार जो मैंने ऑब्जर्व किया है एक या दो क्वेश्चन लगभग लगभग वो इस प्रकार पूछ रहे हैं जो हमें लगता है आउट ऑफ सिलेबस है, लेकिन वो इसी से रिलेटेड होते हैं। तो लगभग लगभग मैं बोलूं तो दो से तीन क्वेश्चन आपके क्षेत्रमिति से पूछे जाएंगे, दो तो हंड्रेड परसेंट है, तीसरा भी पूछ सकते हैं। ज्यामिति की ओर आऊं तो जो लाइन एंड एंगल है, रेखा एवं कोण है जिसे सम्मिलित किया गया है। फिर मैं चलूं तो त्रिभुज भी इसमें सम्मिलित है। फिर चलें बेसिक तो चतुर्भुज को भी ये लोग शामिल कर रहे हैं। फिर उसके बाद थोड़ा सा आगे चलें तो वृत्त को, और उसके बाद मैं थोड़ा सा और आगे चलूं तो बहुभुज यानी कि पॉलीगन, जिसमें पूछा जाएगा आपके नियमित बहुभुज यानी कि रेगुलर पॉलीगन, जिसे आप सम बहुभुज भी बोलते हो, इससे रिलेटेड भी एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सिलेबस में देखिए मैं एक चीज बार बार कहता आया हूं सभी अभ्यर्थियों को, समबहुभुज इन्होंने मेंशन नहीं किया है, लेकिन पूछा जा चुका है क्वेश्चन। तो देखिए लगभग लगभग इन टॉपिक से वेटेज रहने वाला है तीन से लेकर चार क्वेश्चन का। मुझे लग रहा है इस बार चार क्वेश्चन आपके लाइन एंड एंगल से पूछे जा सकते हैं। और इस बार आप त्रिभुज को थोड़ा अच्छा कीजिएगा। क्यों अच्छा कीजिएगा मैं बताता हूं। जो पिछले सालों में आए हुए क्वेश्चंस की मैंने स्टडी की है उसके अकॉर्डिंग इस बार दो क्वेश्चन आपके त्रिभुज से पूछ सकते हैं और एक या दो क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं इन तीनों टॉपिक से रिलेटेड। और जो पॉलीगन है, बहुभुज है, उससे रिलेटेड भी एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये वेटेज इनका छह का भी रह सकता है, क्या पता अन्य किसी यूनिट में थोड़ा वेटेज कम करके एक दो नंबर ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो ये है क्षेत्रमिति और ज्यामिति का। और मैं बोलूंगा REET के अभ्यर्थियों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट यूनिट यही है, बिल्कुल आसान यूनिट है और यही डिसाइड करने वाली है कि आप मैथमेटिक्स के अंदर अपना स्कोर कितना बढ़ा सकते हैं, क्योंकि लगभग अभ्यर्थियों को डर लगता है इस यूनिट से, लेकिन जो आपको कोर्स प्रोवाइड करवाया जाएगा उसमें बिल्कुल बेसिक से जीरो लेवल से समझाया है, थ्योरी से रिलेटेड क्वेश्चन कैसे बनेंगे और जो न्यूमेरिक क्वेश्चन है वो किस प्रकार के बनेंगे, सब कुछ आपको हमारे कोर्स में समझाया गया है। फिर अगली जो दो यूनिट है वो आपके बनेगी, इसका नेचर क्या है, गणित की प्रकृति क्या है, तर्क शक्ति पाठ्यक्रम के अंदर गणित की इंपॉर्टेंस क्या है, गणित क्यों जरूरी है, गणित की प्रकृति अमूर्त है तो क्यों है, ये सब समझाया गया है आपको। फिर उसके बाद जो हमारी शिक्षण विधियां और मूल्यांकन है जिसकी पांचवी यूनिट है, और साथियों लगभग लगभग आपके दस क्वेश्चन इस यूनिट से रिलेटेड पूछे जाते हैं। और ये चौथी और पांचवी जो इकाई है ये प्रत्येक अभ्यर्थी का मनोबल बढ़ाती है। वो इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मिनिमम मिनिमम इन दस में से सात नंबर या सात क्वेश्चन तो हर कोई सही करेगा ही करेगा। जो लास्ट के जो तीन क्वेश्चन बचते हैं उनके लिए काफी प्रैक्टिस करवाई है हमने। ये एल वन का पाठ्यक्रम था हमारा। अब थोड़ा सा मैं चलता हूं लेवल द्वितीय की तरफ, यानी एक ही कोर्स में आपको सभी को दोनों प्रोवाइड करवाए जाने, क्योंकि देखिए मैंने पहले भी कहा है इस बार हमारा टारगेट अर्निंग ना होकर के लर्निंग है। मेनली जो मैथमेटिक्स से रिलेटेड समस्या है उसे दूर करेंगे आप और हम सभी मिलकर। तो देखिए सबसे पहले हमारी इकाई फर्स्ट है, आप सभी को पता है ये बीजीय व्यंजक, घातांक क्या है, करनियां क्या है, उनके नियम, गुणनखंड क्या है, समीकरण क्या है, वर्ग और वर्गमूल, घन और घनमूल, इनसे रिलेटेड है हमारी पहली यूनिट। इससे रिलेटेड भी काफी एक्सरसाइज आपके समकक्ष उपलब्ध कराई गई है। इकाई दो है, लगभग लगभग देखिए साथियों पांच से छह क्वेश्चन पहली में से पूछेंगे और लगभग लगभग आपके चार से पांच क्वेश्चन इकाई सेकंड से पूछे जाएंगे, जिसमें सरल ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, लाभ हानि, प्रॉफिट एंड लॉस, आप इसमें बट्टा भी जोड़ सकते हैं क्योंकि वो भी इसी का हिस्सा है, पूछ लिया जाता है। अनुपात एवं समानुपात अच्छा टॉपिक है, साझा हटा दिया है इस बार। और उसके बाद आपके प्रतिशतता, जन्म एवं मृत्यु दर को थोड़ा अच्छे से करना, एक क्वेश्चन बन सकता है। एक क्वेश्चन इसलिए बन सकता है, पिछले चार एग्जाम में अभी तक इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं बना है, तो चांसेज हैं, प्रोबेबिलिटी है, संभावना है कि एक क्वेश्चन बन सकता है। और जनसंख्या वृद्धि में क्या है, कमी में क्या है, वो प्रतिशत में आपको अच्छे से बता दिया जाएगा। जो इसमें भी जो इंपॉर्टेंट यूनिट है आपके सबसे, जो छह मार्क्स की रहने वाली है इस बार, क्यों रहेगी जवाब देता हूं, देखिएगा। इसमें पूरी की पूरी आपको क्षेत्रमिति और ज्यामिति, जो मेंसुरेशन और ज्योमेट्री है, जिसमें अच्छे लेवल के क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं इस बार, वो सारा का सारा पोर्शन आपका यूनिट थर्ड में है। और लगभग लगभग सिक्स मार्क्स की, छह नंबर की ये यूनिट रहेगी आपके लिए, क्योंकि देखिए सिलेबस आप रीड कर चुके हैं सभी, इसलिए थोड़ा इसको ब्रीफली बताते हैं। इकाई फोर सांख्यिकी स्टैटिस्टिक्स से रिलेटेड लगभग लगभग चार से लेकर पांच क्वेश्चन इस यूनिट के पूछे जाते हैं। इसमें आंकड़ों का संग्रहण और वर्गीकरण, प्राथमिक आंकड़े क्या हैं, द्वितीयक आंकड़े क्या हैं, फ्रीक्वेंसी टेबल कैसे बनाते हैं, मिलान चिन्ह का क्वेश्चन पूछा जा सकता है इस बार, डायग्राम क्या है, लेखा चित्र क्या है, आयत में क्या है, वृत्तीय ग्राफ में क्या है, ये सब कुछ बताया गया है। और ये लेखा चित्र और रेखा चित्र इसी में आ जाएगा। प्रोबेबिलिटी न्यू टॉपिक ऐड किया गया है, न्यू टॉपिक ऐड किया है, सो that means hundred percent इसका एक क्वेश्चन आप सभी से पूछा जा सकता है। बिल्कुल सिंपल सा टॉपिक है, लगभग लगभग आपके 50-60 क्वेश्चन की एक्सरसाइज भी मैंने प्रोवाइड कराई है, बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करके और उसी भाषा में समझाया है जो हम बेसिकली यूज करते हैं सामान्य बातचीत में। फिर आगे चलेंगे साथियों, तो जो यूनिट फाइव और सिक्स है वो गणित में क्या है, इसकी समस्याएं क्या है, गणित में क्या पढ़ना है, इसकी महत्ता इंपॉर्टेंस क्या है, प्रकृति क्या है, ये सारा का सारा इस यूनिट में समझाया गया है। फिर थोड़ा सा आगे चलें अगर, तो देखिए ये तो मैंने जल्दी से जल्दी आपको हमारे सिलेबस के बारे में बताया। अब इंपॉर्टेंट चीज, आप इतना कोर्स कवर करोगे, सबसे बड़ी समस्या जो मैंने देखी है अभी के अभ्यर्थियों में, वो मार्केट में जा रहे हैं, मॉडल पेपर ले रहे हैं, काफी जगह ऑनलाइन भी मॉडल पेपर ले रहे हैं। आप बिलीव नहीं करेंगे स्टूडेंट, कई जो टॉपिक ऐसे हैं जो सिलेबस में ही नहीं है। त्रिकोणमिति तक का जो ट्रिग्नोमेट्री है वो भी डाली गई है कई मॉडल पेपर में। तो मैं आप लोगों को यही बोलूंगा, अब ये काफ़ी क्रूशियल टाइम है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टाइम है आपके लिए। इस समय में किसी भी बोगस मॉडल पेपर पे बिलीव ना करें। तो अब सबसे बड़ी समस्या क्या थी, सर आपने सिलेबस करा दिया काफी अच्छे से, हम प्रैक्टिस क्या करें? तो उस प्रैक्टिस के लिए जो अभ्यर्थी नए हैं, पुराने हैं, जो भी हैं, उन सभी के लिए एक बहुत अच्छी घोषणा, गुड न्यूज एक और है। देखिए साथियों, बिल्कुल आपके मिनिमम चार्ज के अंदर हमने मैथमेटिक्स से रिलेटेड एक ऑनलाइन टेस्ट सीरीज का भी प्रबंधन किया है और उस ऑनलाइन टेस्ट सीरीज का प्रोसीजर क्या रहने वाला है इस चीज को समझिएगा। जो हमारा पूरा का पूरा पाठ्यक्रम है ये फिलहाल ओनली REET L1 के लिए आयोजित की जाएगी। अगर नंबर ऑफ स्टूडेंट इंक्रीज है तो L2 के लिए भी प्रोवाइड करवा दिया जाएगा आपको सब कुछ। अब साथियों ध्यान दें थोड़ा, टोटल टेस्ट आपके साथ लिए जाएंगे संपूर्ण पाठ्यक्रम के। इसमें भी हमारा टारगेट यही है कि हम 30 में से 30 का स्कोर पूरा का पूरा गेन कर सकें। सबसे पहला टेस्ट आयोजित होगा आपका 17 मार्च को, किसका? संख्या पद्धति यानी नंबर सिस्टम का। लगभग लगभग देखिए प्रोसीजर क्या रहेगा, 20 क्वेश्चन तो आपके न्यूमेरिक मैथमेटिक्स के और जो 10 क्वेश्चन है वो रहेंगे मेथड के, यानी कि शिक्षण विधियों और गणित की प्रकृति से रिलेटेड। पहला टेस्ट संख्या पद्धति का होगा 17 तारीख को, फिर उसके बाद दूसरा टेस्ट होगा 22 तारीख को, यानी लगभग लगभग 4-5 दिन बाद। उसमें क्या होगा, पूरी की पूरी आपके जो अंक गणित है जिसमें औसत, प्रतिशत, लाभ हानि, साधारण ब्याज और एक एक नियम सम्मिलित है, इसके 20 क्वेश्चन और 10 क्वेश्चन आपके शिक्षण विधियों से रिलेटेड पूछे जाएंगे। ये टेस्ट होगा हमारा 22 तारीख को। फिर इसके 3 दिन बाद आयोजित होगा हमारा तीसरा टेस्ट, जिसमें मैंने शामिल किया है इन दोनों को, संख्या पद्धति और अंक गणित को, केवल ये चेकआउट करने के लिए कि आपकी प्रिपरेशन किस प्रकार की चल रही है, क्योंकि काफी मेजर रोल प्ले करेंगे ये दोनों यूनिट। फिर उसके बाद अगले महीने की 3 तारीख को सबसे पहला टेस्ट है किसका, क्षेत्रमिति का और ज्यामिति का। लगभग लगभग मेन पेपर में भी 5 से 6 क्वेश्चन इसके पूछे जाएंगे, तो हम लाइटली नहीं ले सकते साथियों इस यूनिट को। फिर उसके बाद अगला जो टेस्ट होगा दोबारा से पांचवां, वो है इसके 2 दिन बाद यानी कि 6 तारीख को, संख्या पद्धति, क्षेत्रमिति और ज्यामिति। लगभग लगभग आपके 13 से लेकर मैं बोलूं मैक्सिमम 15 नंबर तक का स्कोर आप इन दोनों यूनिट में गेन कर सकते हैं। फिर आपकी तैयारी भली भांति कंप्लीट होने के बाद 9 और 12 अप्रैल को संपूर्ण मैथमेटिक्स का सिलेबस जो मेन एग्जाम में पूछा जाएगा उसी के लेवल के अकॉर्डिंग आपके 2 पेपर लिए जाएंगे इस टेस्ट सीरीज में, जिनकी तारीख होगी 9 अप्रैल और 12 अप्रैल को। 9 और 12 को आपके 2 टेस्ट होंगे। कोशिश कीजिएगा आप सभी कि अपनी तैयारी को बहुत अच्छे से जारी रख सकें।
और 12 तारीख को हमारी टेस्ट सीरीज है संपूर्ण टेस्ट के साथ समाप्त होगी। और मुझे पूरी उम्मीद है अगर आप इन सात टेस्ट को अच्छे से कर लेते हैं तो मैथमेटिक्स में 30 में से 30 स्कोर लाना कोई मुश्किल कार्य नहीं होगा। मिनिमम मिनिमम मैं बात करूं तो 28 प्लस का स्कोर हर कोई अभ्यर्थी ले सकता है। ये टेस्ट सीरीज पर्सनली एक एक क्वेश्चन बनाए गए हैं हमारे द्वारा। हम नहीं चाहते कि लास्ट के अंदर एक छोटी सी चूक आपके दो से तीन साल खराब करे, क्योंकि अगली वैकेंसी कब आएगी हम वेट नहीं कर सकते साथियों। तो मेनली दो बड़ी डिक्लेरेशन आप लोगों के लिए मुझे करनी थी, वो यही थी कि संपूर्ण पाठ्यक्रम L1 और L2 का आप सभी को प्रोवाइड हो रहा है ओनली 199 यानी एक सौ निन्यानवे रुपए में। और उससे भी बड़ी बात क्या है, जो अभ्यर्थी जो कंप्लीट कोर्स लेंगे हमारा, उनको ये टेस्ट सीरीज है उसका पे नहीं करना पड़ेगा अलग से। क्यों? मैंने एक प्रोमिस किया था, अर्निंग टारगेट नहीं है, इस बार टारगेट होगा हमारा लर्निंग यानी सीखना। अब देखिएगा साथियों, इस पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज अगर आप अलग से ओनली मैथमेटिक्स के टेस्ट ही ज्वाइन करना चाहते हैं तो ओनली फिफ्टी रुपीज पे करना पड़ेगा। इतने में तो रिचार्ज भी नहीं होता किसी भी मोबाइल का। उस रिचार्ज से भी कम प्राइस में जो मैनेजमेंट टीम ने बनाए हैं, जो उनका चार्ज है वही है, मेरी तरफ से कोई चार्जेस नहीं है आपके लिए। तो फिफ्टी रुपीज में आपको ये सात टेस्ट ऑनलाइन प्रोवाइड होंगे और इनकी रैंक भी आप सभी के ऑनलाइन बनेगी। सेपरेट जो टेस्ट सीरीज परचेज करना चाहते हैं ओनली, उनके लिए फिफ्टी रुपीज चार्ज रहेगा। और जो बालक हैं, जो स्टूडेंट हैं हमारे, जो पूरा का पूरा कोर्स ले रहे हैं ओनली 199 में, कुछ दिनों के लिए ऑफर है आप लोगों के लिए, उन लोगों को 199 रुपीज में ही ये टेस्ट सीरीज निःशुल्क मिलेगी। तो जैसा कि मैंने प्रोमिस किया था, आप सभी से आप तैयारी जारी रखिएगा बस अपनी, हम आपके साथ खड़े हैं, हम आपका हर कदम पे साथ निभाने के लिए आपके साथ हैं। आप बस अपनी तैयारी को जारी रखिएगा। तो ये दो बड़ी डिक्लेरेशन करने के लिए आज इस बड़े पर्व पे मैं आप लोगों के सामने आया हूं। तो जुट जाइए साथियों अपनी तैयारी करने। अब एक छोटी सी भी कमी बहुत बड़ा मील का पत्थर साबित होगी आपके लिए। पूरे जोर शोर से तैयारी कीजिए और टारगेट लेके चलिए कि मुझे मैथमेटिक्स में कम से कम 28 प्लस, या मैं बोलूं 30 में से 30 का स्कोर एनी how मुझे लाना ही लाना है। तो आप सभी को आपके आगामी फ्यूचर के लिए मेरी तरफ से शुभकामनाएं। मेरा प्रयास है कि मैं आपका जो सिलेक्शन होगा उसमें अपनी भागीदारी सुनिश्चित कर सकूं, अपनी भागीदारी निभा सकूं। तो इन्हीं दो न्यूज के साथ साथियों, wish you very all the best. 25 अप्रैल का जो बहुत बड़ा पर्व होने वाला है उसके लिए आपको एडवांस में शुभकामनाएं। तो आप लोगों से मुलाकात करूंगा 25 अप्रैल के दिन ही लाइव सॉल्यूशन के साथ। तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार।